हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लेकिन राजस्तान सरकार ने इस बार खुशियों की सोगात दे डाली है किसान गरीब मजदूर परिवारों पर गाउं के लोगों पर ये चेहरे पर ये खुशी साफ नजर आ रही है इस महंगाई में जो फाइदा अशोग गेलोद की सरकार ने दिया है नागानी गाउं पंचायत के गाउं के लोग बेहद ही खुश है नागानी गाउं पंचायत की गाउं के लोग जब बिजली का बिल भरने गए तो विदुत कर्मी ने बोला कि आपका बिल सरकार ने माफ कर दिया है और आपको एक पैसा भी नहीं भरना है ये सुनते ही लोगों के चेरे पर कुशी साफ नजर आई हर कोई एक दूसरे को अपने बिल दिखाने लगे और खुशी खुशी अपने घर गए किसानों ने बताया कि अशोग गेलोद की सरकार ने बहुत ही अच्छा काम किया है इस महंगाई में और कम बारिश में घर चलाना बहुत कठीन हो रहा था मगर अशोग गेलोद की सरकार ने बिजली का बिल माफ कर बहुत बड़ी रहत पहुचाई है गरीब परिवारों को इससे बेहत फायदा होगा सरकार को और भी फायदे दे कर महंगाई से निजात देनी चाहिए क्या कहते हैं पंचाय समिती सदस से दोलाराम मेगवाल अशोग गेलोद सरकार ने बिजली का बिल माफ कर जो किसानों मजदूरों और गरीबों को रहत दी है वो एक अच्छी पहल है और गेलोद सरकार किसान मजदूरों और गरीबों की सरकार है ये महंगाई में उन्होंने ये राहत देकर साबित किया है क्या कहते हैं भारतिय किसान संग के पूर्व तैसील अध्यक्ष जीवाराम घाची कोई भी सरकार हो जो किसानों, मजदूरों और गरीबों का भला करेगी वही सरकार राज करेगी और जो बिजली बिल माव करके लोगों को थोड़ी राहत मिली है सरकार को लोगों को अन्य भी राहते देनी चाहिए तभी लोगों को फाइदा होगा जागरुक टीवी के लिए नागानी से महिंदर सिंग परमार की रिपोर्ट